नमस्कार भारत के पहली डिजिटल मोबाइल न्यूस चैनल मेट्टो टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका बुलिटिन की शुरुआत करते हैं हेदलाइन से पीएम मोदी ने लाल किले के प्राचीर से पाकिस्तान के खिलाव भरी हुंकार बोले हिंसा अत्याचार के लिए हमारे देश में कोई जगा नहीं वो आतंकी घचना पर खुश होते हैं राश्ट्रपती प्रणाव मुखर्जी ने कहा कमजोर तपके पर अत्याचार के खिलाव है सक्ती से निपचने की ज़रूराद राश्ट्र के नाम संदेश में कहा पडोसी प्रथम नीती से नहीं हटेंगे पीछे स्वत्रंतता दिवस के जशन में आतंकियों ने डाला खलल फ्रिनगर में CRPF कैम पर आतंकी हमला पाज जवान जखमी एक घर में छुपे दो देहशत गर्थ औलम्पिक में हार कर भी जीदी दीपा करमा कर कुछ पॉइंट से फिसला कांच से पड़क पड़क से चूकने के बाद सौरी कहा तो देश बोला हमें गर्थ है और फरार्टा के बार्षा उसेन बोल्च ने रियो उलम्पिक में दिखाया दम सौ मीजर की दोड में लगातार तीसरा स्वन पड़क जीता स्टेडियम में गुजा बोल्च का नाव पूरा हिंदुस्तान सोमवार को आजादे की सत्तर वी वर्ष गांट मना रहा है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने एतिहासिक लाल किले की प्राचीर से राश्ट्र ध्वज की च्छाओं में देश को सम्भोदित किया ये प्रधान मंतरी का सबसे लंबा भाश्वन था प्येम ने करीब दो घंटे तक देश को सम्भोदित किया इस औरान उन्होंने लगबग हर मुद्दे को छेडा प्येम ने गरीबी किसान आर्थिक सुरक्षा से लेकर पाकिस्तान आतंगवाद और माववाद सभी मुद्दों पर अपने विचार रखे प्येम ने पाकिस्तान पर हमला करते हुए कहा कि पेशावर में बच्चों पर हमला होते हैं तो हिंदुस्तान रोता है लेकिन वो आतंग की घटना पर खुश होते हैं उन्होंने कहा कि गरीबी से बड़ी कोई आजादी नहीं हो सकती पीएम ने बदुत्स्तान, गिलगिट और पीयोके के लोगों का भी धन्यवाद भी किया इससे पहले सोंबा सुभा प्रधान मंत्री मोधी अपने आवाज सेवन रेस कोर से लाल किला रवाना होने से पहले राजगाट पहुँचे उन्होंने वहां राश्टर पिता महत्मा गांधी को श्रधान जली आत्पित की राश्ट्रपती प्रणाव मुखर जी ने सत्तरवे स्वतंतरता दिवस की पूर्व संध्या पर राश्ट्र को सम्भोधित किया इस मौके पर राश्ट्रपती प्रणाव मुखर जी ने कहा कि हाल के समय में हमारी विदेश नीती में काफी सक्रियता दिखाई दी है देश के नाम सम्मोंधन में राश्ट्रपती ने कमजोर तब के पर अत्याच्वार के खिलाव सक्ती से निपटने के जरूरत बताई और कहा कि महिलाओं और बच्चों की सुरक्षा के बगेर सब भय नहीं है राश्ट्रपती ने कहा कि सभी देशों विशेशकर अपने निकटम पडोसियों के साथ साज्य मुल्य और परस पर लावबर अधारत नाय रिष्टे स्थापित करने की प्रक्रिया चारी है उन्होंने कहा कि पडोसी प्रथम नीती से हम पीछे नहीं हटेंगे उन्होंने कहा कि अफरीका और एशिया प्रशान्त के पारंपरिक साज्यदारों के साथ एतिहासिक संबंध फिर से सशक्त किये गए हैं एक और जहां देश सत्तरवे स्वतिंतरता दिवस के जशन में डूबा हुआ है वही जमुकश्मीर के श्रीनगर में आतंकी और ने सीर पीएफ के जवानों पर हमला किया है इस हमले में पांच जवान खायल हो गए हैं जबकी मुटभेड अभी जारी है श्रीनगर के नोटा में हुए आतंकी हमले में अब तक पांच जवान खायल हो गए हैं अभी तक किसी आतंकी के मार जाने की खबर नहीं है एक पुलिस कर्मी के भी खायल होने की खबर है बताया जाता है कि आतंकी के घर में छिपे हैं दोनों तरफ से गोली बारी जारी है दूसी तरफ उरी सेक्टर में एल ओ सी पर खुस पेट की कोशिश कर रहे दो आतंकीयों को स सेना के जवानों ने मार गिराया है रक्षा मंत्री मनोहर परिकर ने कश्मीर घाटी में भारी उक्सावे के बाद भी आतंगवादियों के साथ निबठने में बड़े सयम का परिच्वे देने के लिए सशस्त्र बलो की प्रशंसकी और सीमा पर चौकसी बनाय रखने तथा मुकश्मीर में संघर्ष विराम उलंगन एवंग घूस पेट की कोशिशों से प्राभावी तरीके से निपठने के लिए उनकी सरहाना की पठान कोट हमले का जिक्र करते हुए रक्षा मंत्री ने कहा मैं इस हमले को विफल करने में वायू सेना के लड़ा को और सुरक्षा भलो द्वारा की गई कोशिश की सरहना करता हूं मुझे अपने उन साथ बहादुर जवानों की मौत पर गहरा दुख है जिन्होंने इस हमले का मुकाबला करते हुए राष्टर की खातेर अपनी जान कुर्बान कर दी बिहार को संसाधन उपलब्द नहीं कराने से नाराज म मुख्यमंत्र नितिश कुमार ने नीती आयोग के उपाध्यक्ष को पत्र हैं नीती आयोग के उपाध्यक्ष अर्विंद परन गाडियां को पत्र में मुख्यमंत्र ने लिखा हैं कि विकाज से सपनों को हकीकत में बदलने 2030 तक विक्सित भारत और STEVE हार ये ये बहुत साथ ही बिहार जैसे कम विक्सित राज्जे के लिए विशेश राज्जे का दर्जा प्रदान किया जाए मुखे मंत्री नितिश कुमार ने अपने पत्रों में बिहार में चल रहे साथ निश्चे का भी जिक्र किया है उन्होंने सुशासन के कारिक करम 2015-2020 के बारे में पत्रों में विस्तार से चर्चा की है विहार में पूर्ण शराबंदी की चर्चा भी उन्होंने अपने पत्रों में की है भारत की सानिया मिर्जा और रोहन वपन्ना की जोड़ी को यहां जारी 31 वे उलम्पिक खेलो के 9 दिन रवीवार को टेनिस के मिक्स्ट डबल्स इविंट के प्ले आफ मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा और वे ब्रॉंज मेडल हासल करने का मौका गवा बैठे ओलम्पिक टेनिस सेंटर में हुए इस मुकाबले मिसानिया और वपन्ना को चेक कनराज्य की लूसी हादेका और रादेक स्टेपानिक की जोड़ी ने हरा कर ब्रॉंज मेडल हासल किया एक घंटा और ग्यारा मिंड तक चले इस मुकाबले में लूसी और रादेख की जोडी ने भारतिय जोडी को सीधे सेटों में 6-1-7-5 से पराजित किया भारत के पुरुष बैटमिंटन खिलाडी किदामबिक शिकांथ ने रियो उलम्पिक के नौवे दिन रविवार को पुरुष एकल वर्ग के अपने दूसरे ग्रुप मैच में जीत हासिल करते हुए प्री कौटर फाइनल में जगहा बना ली है वही भारत की ही पीवी सिंधू ने कनादा की मिस्शेल ली को 19-21-21-21-17 से हरा कर राउंड ओफ 16 में प्रवेश किया श्रिकांथ ने ग्रुप एच के अपने मुकाबले में स्वेडिन के हेंडरी हुरस काइनने को कड़े मुकाबले में 21-21-18 से हराया हाला की वर्ल्ड चांपिन्शिप में दो बार कान से जीत चुकी सिंधू को जीत हासल करने के लिए एक घंटा 11 मिनिट तक कठिन संघर्ष करना पड़ा सिंधू ने पहले गेम में ली को कड़ी चनौती दी और हार मानने से पहले 24 मिनिट तक संघर्ष किया पहला गेम गवाने के बाद सिंधू ने दूसरे गेम से बेहतरीन वापस की और 22 मिनिट में दूसरा गेम जीत स्कोर एक-एक से बराबर कर लिया तीसरे और ने नायक गेम में उन्होंने शुरू से दब-दबा बनाए रखा और 25 मिनिट में जीत हासल कर ली तुफान के परेयाए फराटा के बादशा हुसेन बोल्ट ने रियो में अपनी ख्याती के अनुरूप रदर्शन करते हुए सौ मीटर की बहु प्रतिश्ठित बहु चर्चित दौड में लगातार तीसरा स्वन पदक जीत कार ओलम्पिक में नया इतिहास रचा बोल्ट ने इस जीत से सुनिश्चित कर दिया कि वे दुनिया के सर्वकालिक माहान एतलिटों में से एक है रियो अलम्पिक में जेमेका के बोल्ट ने खचा खच भरे स्टेडियम में 100 मीटर के फाइनल में 9.08.01 का समय निकाल कर सोने का तमगा हासिल किया डोपिंग के दागी अमेरिकी धावक हस्टिन गेटलीन 9.08.09 के साथ दूसरे जब की कनाड़ा के आंद्रे डी ग्रेस 9.09.01 का समय लेकर तीस स्थान पर है लेकिन पूरे स्टेडियम में सिर्फ एक ही नाम गूज रह था वे बोल्ट का था विश्व और उलम्पिक रिकॉर्ड धारक इस फराटा धावक ने अपने प्रशंसकों को निराश भी नहीं किया खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही देश दुनिया की पलपल की खबरों के लिए बनी रहिये में टो टीवी के साथ जैहिंद